मंत्री स्तरीय सार्क सम्मेलन में हिस्सा लेने पाकिस्तान पहुंचे ग्रिह मंत्री ग्रीह मंत्री सम्मेलन का आगाज गुरुवार को पाकिस्तान के इसलाम अबाद में हुआ पाकिस्तान के प्रधान मंत्री नवार शरीफ ने सम्मेलन का अगाज करते कोई कहा कि कई चुनातियों के बावजूद स्वार्क ने दक्षिन इस्या में ज़्याद से ज़्यादा से त्रीय की करण को बढ़ावा देने में सरहानिया योगदान दिया है नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान आतंगवाद और संगठित अपरादो को जड़ से खतम करने के लिए प्रतिबद है हमें संगठित अपराद और आतंगवाद के खत्रे को रोखने के लिए जुट होकर चुनाति का सामना करना होगा पंजाव विधान सभा चुनावों के लिए आमादी पार्थी की आर्मी तैयार हो गई है गुरुवार को पार्थी ने चुनावों के लिए अपने उनीदवारों की पहनी लिस्ट जारी कर दी पंजाब विधान सबा चुनावों में आमाधी पार्टी ने एसजब पुलको और हिमाद शेरगिल को टिकेट दिया है इनके अलावा हरजोत बेंज और राजकुमार का भी लिस्ट में नाम समिल है अर्जिन पुल्सका विजेता अर्जिन सेंग श्रीमा को भी पार्टी ने टिकेट दिया है फुलका खोदाखा से शेरगल को मोहाली से बेस को सहनेवाल से और ब्रिगेजियर राजकुमार को बाला चोल से टिकेट दिया गया है वही आपने पंजाब चुना प्रचार की कमान भगवन कमान को सौपी है मान को कैमपेइन कमीटी का शेर्मेन बनाया गया है पेंटगेन से पाकिस्तान को दी जाने वाली 30 करोर डॉलर की सेन्य मदद पर फिलहाग रोख लग गई है क्योंकि अमेरिकी रक्षा मंतरी एश्टिन कार्चन निक अभी तक कॉंग्रिस में ये पुष्टी नहीं की है कि पाकिस्तान हकानी नेट्वक के खिलाफ खोस कदम उठा रहा है अमेरिका ये आर्थिक मदद पाकिस्तान को इसने देता है ताकि हकानी नेट्वक के खुलाफ कारवाई की जाए दरसल अफगानिस्तान में अमारिकी अभियानों के संयोख के लिए पाकिस्तानी सेना की ओर से कि ये गए खर्च की अदाईगी के लिए भी ये पैसा दिया जाता है अमेरिका ये मादद ब्रटबंधन संयोखोश के तैहर पाकिस्तान को देता है पेंटगन के मुताबिक 2002 से लेकर अभी तक CSF के जरिये पाकिस्तान को 14 अरब जॉलर दिये जा चुके है केंद्र विक्तमंत्रे अरुन ज्येतली ने गुरुवार को कहा कि समान करों में ज्येस्ती एक बड़ा कदम है इसके लागू होने से भारत में कारुबार करना असा होगा राजी सभा में उधवार को ज्यस्टी बिलपास पूने के बाद ज्यटवी ने गुरुवार को प्रेस कॉनस में कहा कि सभी दलों के सायोग से बिलपास हुआ है राज़ों ने भी इसमें काफी मदद की है उन्होंने कहा कि GST के लागू होने पर कुछ वस्तूओं और जीन्सों की कीमते घट सकती है इस बीच राजस्व सचीव ने बताया कि GST लागू करने की समय सीमा 1 अप्रिल 2017 है वही वीजेपी सांसर्थ सुवरमन्यम स्वामी ने गुरुवार को कहा कि वे इसके फायदे नुकसान को लेकर कोई तिपनी नहीं करेंगे उन्होंने अपनी इस चुप्पी के कारण अर्थशास्त्र की अपनी समझ और पार्टी के प्रकी निश्ठाई के बीच संगर्ष में होने देने की इच्छा को बताया एक अन्य ट्विट में उन्होंने कहा कि अर्थशास्त्रियों के लिहाँ से जीडीपी ग्रोथ रेट बढ़ाने का एक मात्य तरीका उच्छ निरेश और पुंजी और स्रम उत्पादक्ता को बढ़ाना है National Pharmaceutical Pricing Authority एक ऐसा आप लाँच करने वाली है जिसके जरीए दवा खरीदने से पहले उनके दाम की जाच की चासे कीगी दवा के मुल्यों पर नज़र रखने वाली ये संसा जर्भी अपनी फार्मा जन समाधान सुरिधा को स्मार्टपोन तक पहुंचाने वाली है हमीद की जा रही है कि इस कोशिश से दवाईयों के मन चाहे दाम रसूने वाले लोगों पर लगाम लगाई जा सकेगी National Informatics Center के दवारा Android यूजर के लिए बनाया गया सर्च Medicine Prize आप दसाइन एवंग उर्वरक मंतरी अनंत कुमार 29 अगस्त को लाँच करेंगे NPP-A के मताबिक दो महीनों के भीतर ही ये सुरीधा iPhone यूजर के लिए भी उपलब कराई जाएगी अब मरीज आवश्चक दवाओं की राश्ट्रे स्मूची में सब भी दवाओं की कीमत दवाईयों के सामन्य नाम और जिस राज्ये से खरीद रहे हैं उसका नाम डाल कर डाम का पता लगा सकते हैं दिली हाई कोट ने गुरवार को दिली सरकार और केंद्र के बीच चल रही अधिकारों की लडाई पर फैसला सुनाया है कोट ने कहा है कि दिली में पुलिस, जमीन और कानून में रस्खा से जोड़े मामलों में आपकी पैसला केंद्र ही करेगा अधालत के इस फैसले से दिली की अर्विन के जर्वाल सरकार को बड़ा ठटका लगा है भारत के सम्विधान के आर्टिकल 239AA के तहट भारत की यूनियन टेरिटरी में पुलिस, चानून, रवस्खा और जमीन से जोड़े मामलों में पावर केंद्र के हाथ में हैं और दिली हाई कोट्स ने उसे अपने आदेश में भी बरकरा रखा है दरसल दोनों के बीच कई मुद्धों पर अधिकारों को लेका एकत्तराव कोता रहा है और 24 माई को दिली हाई कोट्स ने दोनों पक्षों की दलीले सुनने के बाद पैस्रा सुरक्षत रखिया था आमाधी पार्टी के प्रवक्ता अशुतों उसने कहा है कि हाई कोट्स के इस पैस्रे का हम सुवागत करते हैं इसे हम सुप्रीम कोट्स में चुनावी देंगे गुजराथ सरकार को गुजराथ हाई कोट्स से बड़ा जटका लगा है पाटिदार अंदोलन के बाद आर्थिक आधार पर दिये गए आरक्षन को हाई कोट्स ने गय समविधानी करा दिया है ताज्य में उच्छ जाती के लोगों के लिए गुजराथ सरकार के जरिये दिये गए दस किस्दी आरक्षन पर कुई P.I.E.L. को लेकर गुरुवार गुजराथ हाई कोट्स ने अपना एहन पैसल पनाया कोट्स ने दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद आर्थिक अधार पर आरक्षन को असमविधानी पताया है गौर्तलब है कि आरक्षन की मांग को लेकर गुजराथ में अंदोलन कर रहा पातिदार समुदाई भी सामन्य वर्ग में आता है सरकार के इस फैसले से उनको भी आरक्षन का लाब मिलता राष्ट द्रोग के आरोग में जेल काथ चुके हार्दिक पतेल की अगुवाई में पातिदार समुदाई ने आरक्षन की मांग को लेकार राज्य व्यापी आंदोलन शेड़ा था जो बाद में हिंसक हो गया दिली से अपने संसदी शेत्र संगरूर आते हुए गुरुवार सुभा आमा अधिपाति के संसद भगवंत मान पेजबुक पर अपनी कार में बैठे कुए वैसे की लाइव हुए जैसे वो संसद के विवाबित वीडियो में हो थे मान ने तंज पसा कि वो ऐसा करके अपनी सुलक्सा से खिलवार कर रहे हैं इसके बाद मान ने अपनी विरोधियों पर जुम कर हमला बोला मान ने कहा कि इसके बावजूद मैंने बिना शर्त माफी मांग ली है लेकिन अब मुझे कह रहे हैं कि अपनी लिखित माफी में से प्रधान मंतरी और पठान कोर्ट की बात हटा लूँ लेकिन वो मैं बिल्कुल नहीं हटाऊंगा चाहे वो मुझे पालिय मिंट से ही क्यों न निकाल दे उन्होंने आरोफ लगाया कि मेरे बारे में गलत प्रचार किया जा रहा है मैं नशी का आदी हूँ देश में पहली बार इंकम टैक्स वभाग बड़े पैमाने पर टैक्स माफी देने पर विच्छा कर रहा है इसके पीछे सोच ये है कि इस से लंबित कानूनी मामले घटेंगे टैक्स वसूली का खर्च कम होगा और बड़े कर चोरो पर फोकस करने में मदब मिलेगी सरकार करी 44 लाख लोगों पर 600 करो रुपाई का बकाया इंकम टैक्स माफ करने पर विच्छार कर रही है इसका फायदा उन लोगों को मिलेगा जिन पर 5000 रुपाई से ज्यादा टैक्स बकाया नहीं हो तीन साल के भीतर ऐसे बकायदारों की संख्या 44 लाख तक पहुँच गई है सकार 5000 रुपाई तक के रिफरंट के मामले मिपचने में भी तेजी ला रही है इस अमन्द में इंकम टैक्स विभाग ने एक सर्कुलर भी चारी किया है